12 नमबर में देखिए integral of x by में x का power 4 minus x square plus 1 यहाँ dx तो इन्टिग्रल of x by में यहाँ पर देखिए क्या हो जागा x के square का square minus x square plus 1 dx अब इसमें put करते हैं हम लोग x square के जगाँ पर t और इसे differentiate करते हैं with respect to x तो 2x equal to में हो जागा है यहाँ पर dt और by में dx तो यहाँ से आजाएगा x dx equal to में dt और by में यहाँ पर 2 अब इसके बाद देखिए x dx क्या हो गया dt by 2 हो गया और यहाँ पर 1 by में इसके लिए अपर हम लोग टी रखने वाले हैं तो तो आप इसे आप ऐसे लिख सकते हैं कि नहीं यहाँ हो जाएगा 1 by 2 integral of 1 by t square minus का t और plus का 1 dt अब इसके बाद इसका factor करते है t square minus t plus 1 है नजी तो देखिए t का square minus 2 into में t into में 1 by 2 1 by 2 का square add करते हैं और एक बार subtract कर देते हैं और फिर plus में 1 तेहां से यहां यह formula पे set हो जाएगा t minus 1 by 2 का square और plus का 1 और minus 1 by 4 तेहीं अब इसके बाद देखिए क्या हो जाएगा यहां हो जाएगा आपका t minus का 1 by 2 का whole square और plus में यहां पर 3 by 4 तेहां से हो जाएगा आपका t minus 1 by 2 का whole square और plus में root 3 by 2 का square हो जाएगा चलिए तो अब देखी क्या हो जाएगा 1 by 2 integral of 1 by यहाँ पर हो जाएगा t minus 1 by 2 का square और plus में root 3 by 2 का whole square और यहाँ पर आपका dt हो जाएगा चलिए अब इसके बाद हम लो देखते हैं क्या हो जाएगा formula तो यहाँ पर 1 by a square plus x square के form में है 10 बस बाद लग जाएगा 1 by 2 यह जाएगा 1 by a यानि कि root 3 by 2 10 inverse आपका आजाएगा t minus 1 by 2 और by में root under 3 by 2 और plus का सी यह 2 से 2 यहाँ cancel तो क्या आजाएगा यहाँ पर आजाएगा 1 by root 3 10 inverse उपर LCM ले लगता है 2t और minus का 1 और by में root under 3 by 2 प्लस का सी 2 से 2 कर जाएगा यहाँ t के value यहाँ पर आजाएगा आपके कितना x square ठीक है ना जी x square यहाँ पर रख जाएगा 1 by root 3 10 inverse 2x square minus 1 और by में root 3 और plus में सी यहाँ आपका answer आजाएगा आपके नेक्स कोशन पर नेक्स कोशने